हलो बच्चों, कल नीट के एक्जाम में तो आप अपने एक्जाम को बहुत अच्छे से फोकस दो कर दीजिए, पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है, अपना टाइम अच्छे से लीजिए और आज कुछ भी नया पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, आप बस आज एक अच्छी नीट लीजिए ताकि आप सुभे बिल्कुल फ्रेश माइंड से अपने एक्जाम को दे पाएं, और एक और चीज, अपना एड्मिट कार्ड के जो इंस्ट्रक्शन्स दिये गए हैं, बिकस कोविट प्रोटोकॉल्स को ध्यान में रखकर काफी सारी चीज़े उसमें लिखी उस चीज़ों को या तो रिवाइस कर लें, या फिर अराम करें, और कल जब एक्जाम देकर निकलें, तो बिल्कुल टेंशन लेनी की कोई जरूरत नहीं है, आप अगर आज अच्छे से नीन लेंगे, अच्छे शांत दिमाग से अगर कल एक्जाम देंगे, तो बहुत अच के लिए हमेशा तयार खड़े हुए हैं, आपको किसी भी तरह की कभी भी कोई प्रॉब्लम आएगी, तो अराइजर टैलेंट सभी बच्चों के साथ है, सो कल के लिए बैस्ट विशेस बच्चों!